Study with team Banaras channel पर आपका स्वागत है। TRE 3.0 re exam revision batch का आज तीसरा क्लास है, जहां पर हम लोग कम समय में कैसे बेहतरीन तैयारी कर सके इस पर फोकस करते हैं। और आज के इस वीडियो में हम लोग जीएस जीके और साइंस के इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्वेश्चन के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। आपके सामने पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन से दो चरम स्थान पूर्व पश्चिम गलियारे से जुड़े हुए हैं? आपके ऑप्शन है मुंबई और नागपुर, मुंबई और कोलकाता, सिलचर और पोरबंदर, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। यह देखिए क्वेश्चन जो टीआरई का एग्जाम हुआ था नाइन्थ टेंथ के लिए उसमें पूछा था। तो यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि जो ईस्ट और वेस्ट कॉरिडोर हैं वो कौन कौन जोड़ता है या किसके किससे जुड़े हुए हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सिलचर और पोरबंदर। सिलचर कहाँ पर है? तो असम में है, और पोरबंदर कहाँ पर है? तो गुजरात में है। मैं आपको मैप के माध्यम से भी यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर पूछा था ईस्ट और वेस्ट कॉरिडोर के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिलचर दिख रहा है। सिलचर से होते हुए यहाँ पर पश्चिम में आपको पोरबंदर गुजरात में दिख जाएगा। इसी तरीके से अगर आपसे पूछ दे कि उत्तर और दक्षिण गलियारा के बारे में, तो उत्तर में आपको श्रीनगर से लेकर के दक्षिण में कन्याकुमारी तक यह कॉरिडोर आपको मिल जाएगा। तो अगर आपसे पूछे पूर्व और पश्चिम में तो आपको हो जाएगा सिलचर और पोरबंदर। अगर पूछे उत्तर और दक्षिण में तो श्रीनगर से लेकर के कन्याकुमारी तक। और यह कॉरिडोर जो है किसका पार्ट है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज का पार्ट है। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो यह देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग बनाया गया है जहां पर चार स्थान दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को आपस में जोड़ने के लिए यह गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बनाया गया है। अब देखिए इससे रिलेटेड कई बार अलग अलग एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। जैसे देखिए ये एनटीपीसी में पूछ लिया था 2022 में जो एग्जाम हुआ था, इसमें पूछा था कि पूर्व पश्चिम गलियारा असम के सिलचर को गुजरात के किस स्थान से जोड़ता है? तो अभी हम लोगों ने देखा था कि गुजरात के पोरबंदर से जोड़ता है। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये फॉरेस्ट गार्ड में पूछ लिया था। यहाँ पर पूछ रहा है कि जो स्वर्णिम चतुर्भुज है यानी गोल्डन यानी गोल्डन क्वाड्रिलेटरल ये क्या है? आपके ऑप्शन दिया हुआ है महानगरों से जुड़ने वाली रेलवे लाइन है, प्रमुख हवाई मार्ग है या फिर राष्ट्रीय राजमार्ग है, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है। ठीक है, यहाँ पर हमने देखा ही था कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल किसको किसको जोड़ता है। तो यहाँ पर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, BPSC एग्जाम में भी यह गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछा है कि जी सेवन का पचासवां समिट किस देश ने होस्ट किया है? मतलब पचासवां समिट कौन वाला है? तो जो अभी 2024 में 13 जून से लेकर के 15 जून तक यह समिट चल रहा है, तो इसे किस कंट्री ने होस्ट किया है? आपके ऑप्शन है इटली, जापान, कनाडा, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जी सेवन का दो, जो 2024 वाला समिट है कौन सा देश होस्ट कर रहा है? तो इसे इटली कर रहा है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं नरेंद्र मोदी और इटली की जो प्रधानमंत्री हैं जॉर्जिया मेलोनी, उनके साथ सेल्फी ले रहे हैं और ये फोटो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गया है। जब भी इटली की जो प्रधानमंत्री है जॉर्जिया मेलोनी जी और मोदी जी मिलते हैं तो उनके फोटो और वीडियो इंटरनेट पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो जाते हैं। और टीआरई एग्जाम में एक बार क्वेश्चन भी पूछा था कि इटली की जो प्रधानमंत्री है उनका नाम क्या है, तो उनका नाम जॉर्जिया मेलोनी है। और, और अगर हम लोग बात करें कि जी सेवन मतलब ग्रुप ऑफ सेवन कंट्री में कौन-कौन से देश आते हैं जो परमानेंटली मेंबर हैं, तो Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएस हैं। ठीक है, और इंडिया देखिए जी सेवन का मेंबर नहीं है, इंडिया को स्पेशल इन्विटेशन के द्वारा जी सेवन में बुलाया गया था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछा है कि मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? आपके ऑप्शन है ग्यारह सौ नब्बे, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। और तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ इक्यानवे। देखिए इक्यानवे में नौ एक आ रहा है तो प्रथम युद्ध हो गया, बानवे मतलब दो लास्ट में आ रहा है तो द्वितीय युद्ध हो गया। और अगर बात करें जो प्रथम युद्ध था वो किसके बीच में हुआ था? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। और इसमें प्रथम युद्ध में विजेता कौन हुआ था तराइन में? तो उसमें पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे और जो मोहम्मद गोरी था वो भाग गया था। फिर एक साल बाद क्या होता है, मोहम्मद गोरी फिर से युद्ध के लिए आता है और दूसरी बात पृथ्वीराज चौहान जो है वो पराजित हो जाते हैं। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और उससे पहले पृथ्वीराज रासो जो है चंद्रबरदाई की रचना है, उसमें भी पृथ्वीराज चौहान से रिलेटेड बहुत सारी बातों का जिक्र है, इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। द बर्डन ऑफ डेमोक्रेसी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? आपके ऑप्शन हैं महेंद्र प्रताप सिंह, प्रताप भानु मेहता, पॉल ब्रास, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो बर्डन ऑफ डेमोक्रेसी किसने लिखा है? प्रताप भानु मेहता। भानु प्रताप आप जानते होंगे, जो सूर्यवंशम का खीर वाला कहानी है उसमें भी भानु प्रताप थे, तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि द बर्डन ऑफ डेमोक्रेसी किसने लिखा है? प्रताप भानु मेहता ने लिखा है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए ब्रिक्स समिट के बारे में पूछ लिया है कि जो ब्रिक्स समिट होने वाला है 2024 वाला, वो कौन सा देश होस्ट करेगा? तो आपके ऑप्शन है ब्राजील, रूस, इंडिया, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो ब्रिक्स 2024 वाला समिट कौन होस्ट करेगा? तो रूस करने वाला है। तो इसके पूछे जाने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि अभी देखिए ब्रिक्स करेंसी की बात हो रही है और इसी जो ब्रिक्स का रसिया वाला समिट होने वाला है इसमें हो सकता है कि पाकिस्तान को भी मेंबर बना लिया जाए। और अभी करेंटली बात करें ब्रिक्स में कौन-कौन से मेंबर हैं, तो देखिए ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Brazil, Russia, India, China, South Africa. और बाद में उसके बाद कुछ और देश जुड़े हैं, जैसे ईरान हो गया, इजिप्ट हो गया, इथोपिया हो गया, यूएई हो गया और अभी टर्की हो गया और पाकिस्तान हो गया। तो इनके भी ब्रिक्स प्लस में जुड़ने की बात हो रही है।
ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और ब्रिक्स समिट 2024 वाला कब होने वाला है? तो अक्टूबर में होने वाला है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा है कि भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? लेह, बीकानेर, जैसलमेर, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। शुष्क मतलब एक तरीके से सबसे ज्यादा गर्मी वाला स्थान आप कह सकते हैं। तो भारत में जो जैसलमेर है, राजस्थान का जैसलमेर, वहां पर सबसे शुष्क स्थान उसे माना जाता है। और बात करें जो जैसलमेर है वो क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला भी है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि केरल की शांति घाटी यानी साइलेंट वैली संरक्षित है क्योंकि इसके पीछे कारण क्या है? इसमें पौधों और जानवरों की बहुत सी दुर्लभ प्रजातियां पाई जाती हैं, मिट्टी खनिजों से भरपूर है, कृषि प्रयोजनों के लिए भूमि का उपयोग किया जाता है, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो केरल का जो साइलेंट वैली है वो संरक्षित क्यों है? क्योंकि इसमें बहुत सारे पौधे हैं और जानवर हैं जो कि दुर्लभ प्रजाति के हैं, यहाँ पर पाए जाते हैं, इसलिए इसे संरक्षित किया गया है। तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और कई बार तो देखिए डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है कि साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है, तो केरल में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दर्पण के सामने खड़े एक व्यक्ति को अपना प्रतिबिंब अपने से बड़ा लगता है, इसका तात्पर्य है कि यह किस कंडीशन में हो सकता है, वह किस दर्पण के सामने रहेगा जिसके कारण उसका प्रतिबिंब उससे बड़ा दिखे। आपके ऑप्शन है अवतल दर्पण, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अवतल दर्पण, ये वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछ रहा है कि कड़वाहट के लिए मानव जीभ का संवेदनशील क्षेत्र है। जैसे जीभ होता है तो जीभ का जो अलग-अलग पार्ट होता है उसमें अलग-अलग चीज वो सेंस करने की क्षमता होती है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया है नोक, मतलब जो स्टार्टिंग वाला टिप है, मध्य भाग, पीछे का भाग, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? कड़वाहट कहाँ से पता चलता है? तो जो जीभ का पीछे वाला भाग होता है, ये वाला भाग देख रहे हैं, इससे हमें कड़वाहट पता चलता है। अब इसे आप याद कैसे रख पाएंगे, तो थोड़ा सा इसे समझ लेते हैं। जैसे देखिए आपके सामने लोग मीठा मीठा बात करेंगे तो जीभ का जो आगे वाला हिस्सा रहता है वो मीठा चीज़ को सेंस करता है, और पीठ पीछे लोग क्या करते हैं, बुरी बुरी बातें करते हैं, कड़वाहट वाली बातें करते हैं। तो जीभ का जो पीछे वाला हिस्सा रहता है वो कड़वाहट को सेंस करता है। अब बात करें जो आगे का एक किनारा वाला हिस्सा है वो क्या करता है, नमकीन चीज़ को सेंस करता है। और जो यहाँ पर पश्च किनारा वाला है इस क्या करता है, ये जो खट्टा रहता है, खट्टा को सेंस यहाँ से करता है। तो यहाँ पर पूछा था कि कड़वाहट के लिए तो जो पीछे वाला हिस्सा रहता है वो वाला हो जाएगा, मतलब सी वाला ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि किस वैज्ञानिक ने पहली बार टीकाकरण की शुरुआत की थी। आपके ऑप्शन है Joseph Lister, Robert Koch, Edward Jenner, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जो एडवर्ड जेनर थे, उन्होंने ही पहली बार टीकाकरण की शुरुआत की थी। और किसका, कौन सा टीकाकरण किए थे, किसका वैक्सीन निकाले थे? तो जो चेचक होता है स्मॉल पॉक्स, उसका टीकाकरण इन्होंने निकाला था। और किस ईस्वी में? तो सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत ने भारत ने एक मजबूत केंद्र के साथ संघीय प्रणाली का विचार कहाँ से उधार लिया था, किसके संविधान से लिया था? आपके ऑप्शन है यूएसए, यूके, कनाडा, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो हम लोगों ने संघीय प्रणाली कहाँ से उधार लिया है? तो हम लोगों ने कनाडा से लिया है, ठीक है। और बात करें यूएसए से, तो हम लोगों ने मौलिक अधिकार लिया है। इसी तरीके से आयरलैंड से हम लोगों ने नीति निर्देशक तत्व लिया है। समवर्ती सूची की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया से लिया है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि ध्वनि के मापन की इकाई को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है वाट, एम्पियर, वोल्ट, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो ध्वनि को हम लोग किससे नापते हैं? तो हम लोग डेसिबल से नापते हैं। यहाँ पर कहीं पर भी आपको डेसिबल तो दिख नहीं रहा है, इसलिए इनमें से कोई नहीं ऑप्शन हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर पूछा है पर्यावरण के लिए किससे खतरा है? आपके ऑप्शन है जनसंख्या वृद्धि से, फसल वृद्धि से, पादप वृद्धि से, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जनसंख्या वृद्धि से, क्योंकि देखिए जो हमारा वातावरण है, पर्यावरण है, वहाँ पर संसाधन काफ़ी ज़्यादा सीमित हैं। तो अगर बहुत ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि होगी तो इससे खतरा होगा। वहीं पर अगर फसल वृद्धि हो जाए या फिर पादप वृद्धि मतलब पेड़ पौधे बढ़ जाएं तो उससे तो पर्यावरण को नुकसान होगा नहीं, बल्कि फायदा ही है। तो यहाँ पर ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कम समय में डिस्कस कर लिया है। आपको यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।